मौसम की बेरहमी से बदहाल किसानों पर पी-एम मोदी ने बढ़े हुए मुआवजे का मरहम लगाया है प्रधानमंत्री ने एलान किया है कि अब 50 नहीं बलकि 33 फीसदी नुकसान पर ही उन्हें सरकारी रहत मिल जाएगी और वो भी बढ़े हुए दर्से विज्ञान बेशक कितनी भी तरक्की क्यों न कर ले कुद्रत के क्रोध के सामने भला किसी की कहां चली है फिर किसान से बेचारा आखर हिंदुस्तान में और कौन है बैमान मौसम की मार ने फसल चौपट कर दी और किसानों को खुदकुशी के अलावा शायद दूसरा कोई विकल्प नहीं दिख रहा पिछले चन दिनों में ही महस चार राजियों में 60 किसान आत्महत्या कर चुके हैं एक तरफ किसान परेशान है तो दूसरी और केंद्र सरकार भूमियादिक रहन बिल को संसत से पास कराने के लिए जद्दो जहत कर रही है मौका मुफीद है लिहाज पीएम मोदी ने मुद्रा बैंक को लॉंच करने के दौरान पहले किसानों का दुख दर्द बाटा फिर मुआवजे के रूप में बड़े तोहफों का एलान कर दिया देश का किसान प्राकुर्तिक संक्रटों से जूज रहा है गतवर्ष वर्षा कम हुई वर्षा कम होने के कारण वैसे ही किसान मुसीबत से गुजरा कर रहा था और इस बार जितनी मात्रा में बे मौसमी वर्षा और ओले गिरना इतनी तबाई हुई है किसान की हम इतना बड़ा जंप इस बार लगा रहे हैं और आज उसको जो मदद करने के सारे परामिटर्स हैं उसको अब डेड़ गुना कर दिया जाएगा अगर उसको नुक्सान में पहले सो रुपिया मिलता था डेड़ सो मिलेगा पी-म ने अलान किया कि अब 33 फीज़ी नुक्सान पर ही किसानों को मुआवजा मिलेगा वो भी डेड़ गुना ज्यादा अब जो किसान बदहाली की मार नहीं जेल पाए वो तो चले गए लेकिन मोदी की नई मुनादी के बाद उम्मीद है कि केंद्र से राहत की नई बयार बचे हुए किसानों की जिन्दगी को थोड़ा सुकून जरूर पहुँचाएगी दिल्ली से मनोश शर्मा के साथ आज तक ब्यूरो